Hello students, so welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हम लोग Target IAS सेशन के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर बात करें Current affairs की, जो आपको Prelims प्लस Mains 2021 में सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाले हैं। याद रखिए, हम लोग March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के सभी के सभी Current affairs को 70 Days के अंदर कवर अप करेंगे, यानी कि बिफोर Prelims ऑफ 2021 हमारा ये सेशन बहुत ही बढ़िया ढंग से ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि हम लोग इन सेशंस के अंदर हर एक Current Affair को वेल डिटेल्ड और एक्सप्लेनेशन से कर रहे हैं। क्लियर है? और अगर बात करें इन लेक्चर्स के ऊपर, तो अभी तक के हमने 23 लेक्चर्स लगा चुके हैं, जिसके अंदर हमने March, अप्रैल, मई, जून को कवर अप किया है। इवन हमारे जुलाई के लेक्चर्स अब कॉन्टिन्यूटी में रह रहे हैं और वो है 2020 के Current affairs के बेसिस पे। और जो my dear students, जो आज का भी हमारा लेक्चर रहेगा ना, ट्वेंटी फोर्थ लेक्चर, वो भी हमारा जुलाई 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। क्लियर है? बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, क्योंकि अगर ये आप लोग कॉन्टिन्यूटी में देखते जाएंगे ये सेशंस को, तो आपको Current affairs के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। क्लियर है ना? तो आपके जितने भी Current affairs को लेकर डाउट हैं वो इन सेशंस के अंदर बहुत ही बढ़िया ढंग से आपके कंप्लीटली कवर अप हो जाएंगे, बड़े आराम से कवर अप हो जाएंगे आपके। क्लियर? और आज हमारा ट्वेंटी फोर्थ लेक्चर है जुलाई 2020 के Current affairs के ऊपर। क्लियर? तो शुरू करें। और अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूं तो myself Kanam Agarwal, I am current affairs mentor in the Abhimanyu IAS। तो लीजिए फ्रेंड्स, हम लोग आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। <clears throat> हमारी आज की सबसे पहली न्यूज रहती है इटोलिजुमाब। वो क्या चीज़ है? एक इमरजेंसी कोविड नाइनटीन ड्रग है और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा for the GS paper 2 and GS paper 3 के लिए। याद रखिए, ये एक इंपॉर्टेंट ड्रग है, मेडिसिन है for the COVID nineteen patients. Clear है? शुरू करें इसको। और एक बात याद रखना, ये न्यूज़ थोड़ी सी लंबी चलने वाली है और मैं बड़े आराम से करवाऊंगा और डाटा ऐड ऑन आप लोग करते जाइएगा। क्लियर है? और उन सभी को भी मैं एक थोड़ा सा अनाउंसमेंट देना चाहूँगा जो न्यूली स्टूडेंट्स हैं, जिन्होंने अभी सेशन देखना शुरू किया है मेरा, कि मैं हर एक न्यूज़ के अंदर आपको ऐड ऑन डाटा करवाता रहता हूं। जो भी डाटा आपको Prelims और Mains पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो प्लीज़ आप लोग उसको भी पैरेलली नोट डाउन करते जाइएगा। क्लियर है? तो लीजिए शुरू करते हैं हम।
अगर बात करें सबसे पहले भारत के अंदर अब कोई भी ड्रग है उसको कौन क्लियरेंस देता है? डीजीसीआई, मतलब drug controller general of India has cleared, तो उन्होंने क्लियरेंस दे दी है itolizumab for the restricted emergency. अब कंसेप्ट देखें, रेस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी यूज के लिए ही सिर्फ drugs controller general of India ने परमिशन दी है फॉर द कोविड नाइनटीन केसेस। कहते itolizumab is a drug used to treat serve severe chronic plaque psoriasis. Concept याद रखें, किसके लिए यूज किया गया था? क्रॉनिक प्लेक प्रोरेसिस के लिए। क्लियर है? यहां पे लिखा ये जो ड्रग है आपका itolizumab is for the emergency use, सिर्फ ये इमरजेंसी यूज के लिए है, use in the treatment of the cytokine storm syndrome. अब कंसेप्ट क्या है, what do you mean by CSS, जिसको अभी हमने बोल दिया cytokine storm syndrome in moderate to severe acute respiratory distress syndrome patients due to the COVID nineteen. अब अब कंसेप्ट यहाँ पे आता है, what do you mean by CSS। तो स्टूडेंट्स आप लोग बने रहें और हम लोग इसके ऊपर थोड़ा सा डाटा एड ऑन अभी शुरू कर देते हैं। अब देखें यहाँ पे जस्ट अ मिनट कि हमने इस चीज को देखना है कि what do you mean by cytokine storm syndrome, जिसको अभी हमने शॉर्ट फॉर्म दिया है सी एस एस। तो ये क्या चीज़ है और हम लोग इसके ऊपर थोड़ा सा एड ऑन डाटा कर लेते हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है for the science and tech के लिए। क्लियर है? तो यहाँ पे लिखा गया, कहते द इम्यून सिस्टम, मतलब ये क्या चीज़ है जो आपका साइटोकाइन स्टॉर्म सिंड्रोम है वो किसको लिए है और वो क्या रोल प्ले करता है, वो है the immune system in our bodies protect us. ये एक इम्यून सिस्टम है सी एस एस जो हमें प्रोटेक्ट करता है, किस कहां से? बैक्टीरिया से, वायरसेस, पैरासाइट्स, बाय रिमूविंग, अरे किसको रिमूव कर देगा? By removing them from our systems. Clear है यहां तक? अब आगे बात करें अगर इसी के लिए साइटोकाइन स्टॉर्म सिंड्रोम के लिए, तो यहां पे बोला गया ये क्या है, एन इफेक्टिव इम्यून सिस्टम। ये एक इफेक्टिव इम्यून सिस्टम है जो रिस्पॉन्स करता है, इन्वॉल्व करता है inflammations and important and <clears throat> indispensable part of the process. Clear है यहां तक? तो ये एक मैं यहां पे बोल सकता हूं कि this is your basic definition for the cytokine storm syndrome. अरे कंसेप्ट यही है कि हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करना है किससे, बैक्टीरिया से, वायरसेस, पैरासाइट से, ताकि ये किस किस तरीके से, अब वो कर, बोल रहे हैं by removing them from our system. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है? चलते हैं आगे, देखते हैं। अभी शुरू है हमें, अभी हम लोग तो <clears throat> यहां पे लिखा जो आपका ये ड्रग है ये मैन्युफैक्चर किया गया, manufactured and formulated as an intravenous IV injection. अब यहां पे मैं Prelims पर्सपेक्टिव से इसको इंपॉर्टेंट बोलना शुरू कर दूंगा और इसको भी Prelims पर्सपेक्टिव से याद रखिए कि ये जो आपका ड्रग आया आइटोलिजुमैब, जो इसको मैन्युफैक्चर किया गया और फॉर्मुलाइज किया गया था एक आईवी इंजेक्शन के लिए, मतलब इंट्रावेनस इंजेक्शन तैयार किया गया है एट the, कहां पे, at the bio manufacturing facilities, कहां पे, इन द बेंगलुरु। बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा Prelims प्लस Mains पर्सपेक्टिव से, याद रखें ये चीजें आप लोग। क्लियर है? यहां पे बोला गया कि जो आईटी सॉरी आइटोलिजुमैब है is the first novel biological therapy, ये सबसे पहली एक बायोलॉजिकल थेरेपी है टू बी अप्रूव्ड, जो डीजीसीआई ने अप्रूव किया, भारत का drugs controller general of India ने, anywhere in the world for treating the patients with the moderate to the severe COVID-19 complications. अब आप लोग इसके ऊपर भी फोकस करना Prelims पर्सपेक्टिव से कि मैं मैं तो सिर्फ बात कर रहा था भारत के लिए, अब ये पूरे वर्ल्ड की बात हो चुकी है, पूरे वर्ल्ड में कि ये मॉडरेट से लेकर सवेयर कोविड नाइनटीन कॉम्प्लिकेशंस को ये हैंडल करने में थोड़ा सा सक्षम रह रहा है। क्लियर है यहां तक? अगर माय डियर स्टूडेंट्स देखो कोई भी डाउट है ना तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें इसके बारे में। क्लियर है? ताकि मैं अगले स्लाइड्स में आपको नेक्स्ट सेशन में जो आपका डाउट रहेगा उसको मैं क्लियर कर पाऊं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा DGCI approval for the repurposed drug comes after the successful conclusion of a randomized controlled clinical trial. अब कंसेप्ट क्या है? अरे डीजीसीआई अप्रूवल कब देता है? जब उसका एक क्लिनिकल ट्रायल हो जाता है। कहां पे? भारत के मल्टीपल हॉस्पिटल्स के अंदर। यहां लिखा गया the trial was designed employing a method. अरे जो ट्रायल किया गया था मल्टीपल हॉस्पिटल्स के अंदर भारत के अंदर, वो मेथड्स थे called Simon's two state design and approach in executing phase 2 clinical trials where the efficiency of a drug is tested. यहाँ पे एफिशिएंसी आएगा, efficiency of a drug is tested. याद रखें कोई भी ड्रग डीजीसीआई जब अप्रूव करता है उस अप्रूवल से पहले तीन फेजेस का ट्रायल रहता है, फर्स्ट फेज, सेकंड फेज और थर्ड फेज। इसके अंदर कंसेप्ट क्या रहता है कि इसके इंजेक्शन को इंजेक्ट करने के बाद इसके क्या साइड इफेक्ट्स आ रहे हैं, क्या बॉडी के अंदर चेंजेस आ रहे हैं, तो ये सारे के सारे नोट डाउन किए जाते हैं तीन ट्रायल्स के अंदर। देन आफ्टर थ्री ट्रायल्स का स्टडी डाटा तैयार किया जाता है जो सेंड किया जाता है director controller drugs of India के लिए, तो वो लोग इसको फिर अप्रूवल जाके देते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे लिखा गया कि other other criteria such as improvement in the oxygen level, क्योंकि अभी पता है कि कोविड नाइन्टीन में प्रॉब्लम क्या रहती है, ये एक सिंड्रोम है जो बेसिकली किसको इफेक्ट कर रहा है, रेस्पिरेशन सिस्टम को इफेक्ट कर रहा है, जिसके कारण ऑक्सीजन लेवल ह्यूमन बॉडी में बहुत कम रह जाता है। <clears throat> अब यही ड्रग आपका ऑक्सीजन लेवल को भी इंप्रूव कर रहा है, क्योंकि लिखा है यहाँ पे कि improvement in the oxygen level and reduced inflammations were also convincing to several doctors who use the drugs on their patients. ये अगेन मैं इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं आप लोगों के लिए, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे। अगर कोई डाउट है तो प्लीज बताएं। <clears throat> इवन मैं एक और अनाउंसमेंट करना चाहूंगा आप लोगों के लिए, <clears throat> जस्ट अ मिनट। मैंने फिर से कमेंट्स को देखा है तो स्टूडेंट्स जो आपका PDF को लेकर प्रॉब्लम्स चल रहे हैं ना, वो भी आपकी सॉल्व आउट हो चुकी है। आप लोग जैसे सेशन देख रहे हैं तो उसके डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाएं तो आपको PDF का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, वहां पे आप लोग वहां पे जाके लिंक पे जाके अपनी PDF को सेम सेशन की डाउनलोड कर पाएंगे। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। अब यहां पे लिखा है कि the evolutions also results on the itilo sorry itolizumab being added to the best standard of the care which slightly varied across the hospitals. तो एक स्टैंडर्डाइजेशन कर दिया गया है, कहते हैं इट्स यूजेज। तो ये ड्रग का जो यूसेज होता है वाज जस्टिफाइड, क्यों? कहते हैं because of large trials and the safety assessments are already done for the process. Clear? But plus इसके और भी एडिशन क्या गया, कहते हैं it is hard to recruit a large number of patients in the critical care condition, so number had to be kept low. अब कंसेप्ट क्या है, अब ये बोलना प्रॉब्लमेटिक है कि it is hard to recruit a large number of patients, कि हम लोग लार्ज नंबर ऑफ पेशेंट्स की वेट करें जिसको ये ड्रग लगाया जाए for the clinical trial. Clear है ना? So had to be kept low, तो मतलब जो क्रिटिकल कंडीशंस हैं उसको had to be kept low, ये कंसेप्ट याद रखें आप लोग। क्लियर है? आगे यहां पे लिखा <clears throat> the available evidence of remdesivir. अरे ये बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग आजकल आपको न्यूज में भी सुनने को मिल रहा है, रेमडेसिविर। ये ड्रग क्या है इसके ऊपर भी डाटा हम लोग एड ऑन करते हैं, बट आप थोड़ा सा एक बार देख लें इसको बस। कहते हैं the available evidence of remdesivir drug है जो सुजेस्ट, तो ये क्या सुजेस्ट करता है that It may decrease, तो ये ड्रग शायद से डिक्रीज कर सकता है the time for the clinical improvements when used in the moderate to severe cases and has no benefits in terms of reduced mortality. Concept देख लीजिए तो सिर्फ अगर मैं लेमैन लैंग्वेज में बोल दूं तो रेमडेसिविर एक ऐसा इंजेक्शन है जो आपको हॉस्पिटल्स के अंदर लेकर जाने से बचा सकता है, या फिर ये बोल सकते हो कि जो एक क्रिटिकल पेशेंट है जो अभी हॉस्पिटल के अंदर है, वो एडमिट है, तो वो जल्दी से डिस्चार्ज हो सकता है with the help of remdesivir, और कुछ नहीं है। बट यहाँ पे लिखा no benefit in terms of the reduce, तो ये कम भी नहीं कर पा रहा किसको, मोर्टेलिटीज को। क्लियर है? ये लिखते हैं रेमडेसिविर जो एक ड्रग है कोविड नाइनटीन के सवेयर केसेस में यूज किया जा रहा है, has to be used with extreme cautions. क्यों? याद रखें, मैं इसको Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं। यहां पे मेंशन भी कर दिया गया कि एक्सट्रीम कॉशंस हैं। क्यों? क्योंकि इसके सीरियस एडवर्स इफेक्ट्स देखे गए हैं, including liver and the kidney injuries. अब कंसेप्ट देख लीजिएगा, अगर आप मैं बात करूं लीवर की तो स्टूडेंट्स ये लीवर के एस जी ओ टी और एस जी पी टीज एक वैल्यूज रहती है जिसको काफ़ी ज़्यादा अप कर देगा। और अगर बात करें किडनी की तो ये किडनी को इंजर कैसे कर सकता है, ये किडनी का क्रेटिनाइन इंक्रीज कर सकता है ये वाला। क्लियर है? अब बात करें इफ अगर एक मिनट, जस्ट अ सेकेंड, अगर बात करते हैं हम कि what do you mean by remdesivir drug, अरे ये क्या चीज़ है और ये कहाँ से आया ड्रग, तो इसके बारे में थोड़ा सा डाटा आप फिर से ऐड ऑन कीजिए। यहाँ पे लिखा गया है रेमडेसिविर, एक second, just a second, okay now ये बोलते हैं ड्रग है अपने पास रेमडेसिविर, तो यही ड्रग है आपका। तो इसके बारे में क्या चीज डिटेल हमें पता लगती है, तो देखिए आप लोग, नंबर वन कहते हैं द ड्रग इज डेवलप्ड, ये डेवलप किया गया था टू ट्रीट इबोला। ये सबसे पहले और सबसे डेंजरस डिजीज है जो आपको अफ्रीका के अंदर भी मिला था, एंड रिलेटेड वायरसेस, और इबोला के लिए और उसी के साथ मिलते हुए वायरसेस के लिए ये ड्रग को बनाया गया था। Is being tested to find out whether it can be, एक मिनट जस्ट अ सेकेंड, कि शायद से जो आपका रेमडेसिविर ड्रग है वो क्या शायद से कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स को भी दिया जा सकता है क्या? It can be used on COVID nineteen patients. तो जी बिल्कुल हम लोगों ने इसको यूज करना शुरू कर दिया है, जैसे कि आपको नॉलेज भी है। तो अभी एक और डाटा अगर देखा जाए इसी के लिए, इसी इंजेक्शन को लेकर, इसी ड्रग को लेकर, कि according to the World Health Organization the drug helps to protect COVID nineteen viral replications. तो ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जो अपनी रिपोर्ट में बोल दिया था about the remdesivir. Clear? Even अगर हमने ये भी पढ़ लिया, इसके सीरियस इफेक्ट्स आपको कहां कहां पे देखने को मिलेंगे, लिवर एंड किडनी के ऊपर। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? देखिए कोई भी डाउट रहता है, मैं फिर से वही अनाउंसमेंट करता हूं माय डियर स्टूडेंट्स, अगर कोई भी डाउट है आपको यहां पे लेकर तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें आप लोग। ओके फाइन, हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहां पे आगे लिखा गया, यहां पे आगे लिखते हैं जो ये ड्रग है itolizumab appears to have been tested on too few patients to reliably conclude on its benefits, and with such a small sample size it would be unwise to claim it as a final and the fully successful drug. अब कंसेप्ट क्या है, हमने इतना ज़्यादा भी ये ड्रग को यूज़ नहीं किया है ह्यूमन बॉडी के ऊपर कि हम ये बोल सकें ये बेनिफिट है। तभी तो यहाँ पे लिखा गया कि unwise to claim it as a final and the fully successful drug. Clear? Even यहाँ पे लिखा गया कि 30 patients were recruited across 4 hospitals, तो 4 हॉस्पिटल्स के अंदर 30 पेशेंट्स को रिक्रूट किया गया and 20 of them were giving, तो उनमें से 30 में से 20 को हमने इटोलिजुमैब का आईवी इंजेक्शन इंजेक्ट किया along with the standard of the care treatment and 10 were given only standard of the care. और कहते nobody died from the set of 20 patients, तो जिसको भी हमने दिया था ये इंजेक्शंस उसमें से किसी की भी डेथ नहीं हुई and 3 patients died died from the set of 10 patients. और जिसमें से हमने 10 पेशेंट्स, याद रखें वो 10 पेशेंट्स जिसको हमने सिर्फ और सिर्फ क्या दिया था, only giving standard of care, तो उनमें से 3 की डेथ हो गई थी। क्लियर है, ये डाटा था। <clears throat> अब drug controller general of India के बारे में भी देख लिया जाए तो ये एक रिस्पॉन्सिबल है, अप्रूवल देते हैं licence of specified categories of drugs such as blood. याद रखें किस किस के लिए लाइसेंस प्रोवाइड किया जाता है डीजीसीआई के द्वारा, blood, blood products, IV fluids, vaccines and the sera in India. मैं फिर से इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, आप लोगों को ये डाटा नॉलेज होना चाहिए। और आपका जो drug controller general of India है स्टूडेंट्स, वो कौन से मंत्रालय के अंदर आता है, वो आता है ministry of health and the family welfare. Again data important रहेगा।
याद रखें, मैं आपको वही न्यूज़ के अंदर वही डाटा करवाऊंगा जो आपका Prelims और Mains पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप लोग बस बने रहें मेरे साथ, मैं आपको current affairs में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट अपने न्यूज़ पे चलते हैं। अब हमारी नेक्स्ट न्यूज़ आती है कि फ्लड रेजिस्टेंट पेडी जो असम के अंदर हुई है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है GS paper 1 and GS paper 3 के लिए। <clears throat> तो शैल वी स्टार्ट? ओके, हम लोग अब शुरू करते हैं। यहां लिखा कि जो फार्मर्स हैं कहाँ के, गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम के। अब कंसेप्ट क्या है, किसान गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट के जो असम, असम में है, उन्होंने कल्टीवेशन शुरू किया new flood resistant paddy variety. अरे कंसेप्ट देख लें, फ्लड क्यों यूज कर लिया, क्योंकि इसकी क्वांटिटी जो प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो चुकी है, तभी तो वर्ड यूज किया फ्लड रेजिस्टेंट पैडी वैरायटी। अब या तो आप ऐसा भी बोल सकते हो कि फ्लड रेजिस्टेंट, या फिर थोड़ा सा एक मिनट, यहाँ पे लिखा है ना flood resistant, my mistake, I am sorry, I am sorry, मैं थोड़ा सा गलत बोल गया आप लोगों के लिए। Just a second, just a second. यहाँ पे क्वांटिटी की बात नहीं कही गई है स्टूडेंट्स, यहाँ पे बोला गया जो फ्लड रेजिस्टेंट है, जो फ्लड्स को सह सकती हैं, उस तरह की हमने एक पैडी वेराइटी को इजाद किया है। कहां पे? गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट असम के अंदर, to shift from the traditional ones. Clear? अब ये चीज, हालांकि आपको ये चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी Prelims पर्सपेक्टिव से और एग्रीकल्चर के अंदर, या फिर ये लगा लो ज्योग्राफी पर्सपेक्टिव से, आपका सेकंड पॉइंट Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या चीज है, ये वैरायटीज को बता रहे हैं पैडी की। कहते एक रहता है रंजीत सब वन, एक आता है स्वर्णा सब वन, फिर एक आता है Bahadur sub one, have been used by 60% farmers of the West Brahmaputra area. अरे वेस्ट ब्रह्मपुत्रा एरिया को डायरेक्टली ये लोग असम की बात कर रहे हैं, याद रखें असम की बात कर रहे हैं। क्लियर है? तो हम लोगों ने वैरायटीज कौन-कौन सी यूज कर ली, रंजीत सब वन, स्वर्णा सब वन और third is your Bahadur sub one. ये सारी की सारी आपकी किसकी वैरायटी है, पैडी की वैरायटी है, जो वेस्ट ब्रह्मपुत्रा यानी कि डायरेक्टली बोल दिया कि असम के अंदर यूज किया गया है। यहां बोला गया कि जो कि-, किसान है, फ-, farmers in the flood prone areas of Assam. अब कंसेप्ट है, यहां पे सबसे बड़ी नदी कौन सी रहती है आपकी, ब्रह्मपुत्रा ही रहती है ना, तो तभी तो लिखा flood prone area. Have been harvesting the water resistant Swarna Sub 1 developed by the, अरे बहुत इंपॉर्टेंट है फिर से Prelims पर्सपेक्टिव से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। जो स्वर्णा सब वन एक पर्टिकुलर स्पीशी आ गई, किसकी सर, वो पैडी की स्पीशी आ गई, वो डेवलप्ड किया गया by Indian Council of Agriculture Research and the Manila based International Rice Research Institute in since 2009। तो स्टूडेंट्स ये जो आपका पैडी की वैरायटी है स्वर्णा सब वन, इसको डेवलप किसके द्वारा किया गया, एक तो किया गया था आईसीएआर मतलब Indian Council of Agriculture Research, और एक किसके द्वारा किया गया, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूशन के द्वारा।
ठीक है, तो अब यहां पे लिखा but the switch over from the traditional variety of paddy has been slow. कोई डाउट तो नहीं आपको यहाँ पे? अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा डाटा एड ऑन करना पड़ेगा अबाउट दीज टू इंस्टीट्यूशंस। तो शुरू करते हैं हम लोग यहाँ पे। अब कंसेप्ट देखें यहाँ पे। Okay, number one, what do you mean by Indian Council of <clears throat> Agriculture Research? तो ये क्या चीज रहती है Indian Council of Agriculture Research? तो इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा डिटेल स्टडी पढ़ लेते हैं हम लोग। नंबर वन कहते हैं it is an it is an autonomous it is an autonomous organisation. ये एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है अंडर द, किसके अंडर आती है? Under the department of agriculture research and education. थोड़ा सा आप लोग ध्यान में रखना कि ये जो आईसीएआर है ये कहाँ किसके अंडर आ गई है? Department of agriculture research and education के अंदर, जिसको हमने शॉर्ट फॉर्म दिया हुआ है DARE। और ये कौन सा मंत्रालय आ रहा है? Ministry of agriculture and farmers welfare. कोई डाउट अभी तक का? ओके, हम लोग आगे चलते हैं इसी के बारे में। आईसीएआर को एस्टैब्लिश कब किया गया था? Establish on sixteenth of July 1929। तो बिफोर इंडिपेंडेंस ये आपका डिपार्टमेंट बन चुका था। कहते तब उस टाइम पे मैं अब थोड़ा सा पेन का कलर चेंज कर रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट रहता है, यूपीएससी इस तरीके के क्वेश्चन पूछ सकता है, याद रखें। वॉज फॉर्मली, हालांकि बहुत बेसिक है, formally known as the Imperial Council of Agriculture Research. मतलब क्या है कि 1929 में जब ये आपका डिपार्टमेंट बना तब इसको क्या बोला गया था? Imperial Council of Agriculture Research. कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स आपको? और इसका एक और चीज है, आपको इसका हेडक्वार्टर्स कहां पे देखने को मिलता है? हमें हेडक्वार्टर्स इसका मिलेगा न्यू दिल्ली में। तो क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? <clears throat> प्लीज इसको नोट डाउन कीजिए आप लोग। अच्छा ओके, आगे फर्दर अगर फर्दर देखा जाए कि what do you mean by <clears throat> what do you mean by just a second, एक मिनट, अब हम लोग इसको देखते हैं इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूशन। अब ये आपका क्या है जो मनीला के अंदर है, मतलब जो फिलीपाइंस के अंदर हमें देखने को मिलता है ना मनीला, तो वो क्या चीज़ है स्टूडेंट्स, हम लोग इसके ऊपर भी थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं। कहते इट इज एन इंडिपेंडेंट, ये एक इंडिपेंडेंट है, इवन नॉन प्रॉफिट बेस्ड है ये, जैसे आपके एनजीओज रहते हैं सेम वही है, non profit research and educational institute है ये, एंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। और ये क्या है, फाउंडेड इन 1960 बाय द, अब किसके द्वारा बनाया गया स्टूडेंट्स, इंपॉर्टेंट है, प्लीज रिक्वेस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट रहती हैं ये चीजें, by the Ford and Rockefellers, by Ford and Rockefeller Foundation. किसकी सपोर्ट से, with the, with the support from the, with the support from the Philippines. Concept थोड़ा सा आपको याद रखना होगा, ये चीजें, ये जो डाटा एड ऑन किया जा रहा है ये इंपॉर्टेंट रहता है स्टूडेंट्स। इस तरीके का डाटा आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। क्लियर है? आगे बढ़ूं मैं। इवन इसी के लिए लिखा जाए तो जो आपका हेडक्वार्टर्स है ना, जो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूशन का हेडक्वार्टर्स एट लॉस बानोस, ये कहां पे मिलेगा आपको? ये आपको मिलता है फिलीपाइंस के अंदर। Los Banos has offices in, अब इसके ऑफिसेस कहां कहां पे हैं, एक just second, has offices in 17 rice growing countries, concept देख लीजिए, इन एशिया एंड अफ्रीका। तो इसके कहने का मतलब क्या है कि 17 देश जो चावल उगा रहे हैं, कॉन्टिनेंट्स रहेंगे आपके, एक तो है एशिया और एक है अफ्रीका, तो 17 आपके ऑफिसेस यहां पे भी आपको मिल जाएंगे। कौन-कौन से कॉन्टिनेंट्स में, एक एशिया में और एक अफ्रीका में। तो कहने का मतलब क्या है कि भारत में और चाइना में आपका इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूशन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर स्टूडेंट्स यहां तक? <clears throat> और डिटेल पढ़ते हैं इसके बारे में। तो यहां तक हमारा क्लियर हो चुका है। यहां पे लिखा कि जो रेजिस्ट सबमर्जेंस है, ये एक नई वैरायटी है राइस की, can resist submergence for up 2 weeks and significantly do not damage by the heavy floods. Again important.
तो ये यहाँ पे दिखाया गया कौन सी वैरायटी है, वो है resist submergence is the new variety. Clear है। अब आगे अगर बात करें ग्रेटर यील्डिंग की, तो कहते हैं greater yielding is enriched with submergence, मतलब sub in the short gene the variety can yield up to 5 tons per hectare on an average. तो आप लोग इसकी यील्डिंग कैपेसिटी को भी बढ़ा दे, कितना? अरे स्टूडेंट्स 5 टन का बढ़ाया गया पर हेक्टेयर को लेकर। ये एक एवरेज है, एक अनुमान है, इससे ऊपर भी जा सकती है आपकी यील्डिंग। क्लियर है। और वो क्या चीज रहेगी, यहां पे लिखा गया कि रिडक्शन इन क्रॉप लॉस। अब कंसेप्ट यहां पे ये बहुत बेसिक कंसेप्ट आ गया। अब कंसेप्ट देखें, एक तो फ्लड से डैमेज नहीं हो पा रही है, इसकी यील्डिंग कैपेसिटी क्या हो गई, बढ़ चुकी है, तो ऑब्वियस है जो रिडक्शन होगा, नुकसान हो रहा है क्रॉप को लेकर, वो बहुत कम रह जाएगा। कहते is some 1500 farmers cultivate on and about, तो 1500 फार्मर, 1500 किसान असम के अंदर क्या करते हैं, कल्टीवेट करते हैं, कितना, 950 hectares in crop yielding areas which have been impacted by the regular flood. Clear है यहां तक? अरे इसीलिए तो जो आपका राइस है, varieties can reduce flood cause crops loss substantially. Clear है यहां तक? अगर आगे बढ़ा जाए, यहां पे आगे लिखा regeneration are varieties can get regenerated again in the case damage by the floods, hence ensure maximum productivity. तो यहां पे अगर मैंने जो डायग्राम आपके लिए जो पिक्चर दिखाया है, यहां पे लिखा हुआ है स्वर्ण सब वन, ये आपने अभी देखा था ना कि स्वर्ण सब वन भी हमारे पास एक पैडी की वैरायटी, चावल की वैरायटी आई है, जैसे कि रंजीत है और जैसे कि बहादुर है। तो सिमिलरली ये स्वर्ण सब वन यहाँ पे पिक्चर लगाई गई है जो असम की रहती है वाली। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ तक? और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अब अगर बेसिक कंसेप्ट देखें राइस का, तो राइस क्या है, आपका एक खरीफ क्रॉप है। अब कंसेप्ट याद रखिएगा, खरीफ क्रॉप वो क्रॉप रहती है, बहुत बेसिक बात कर रहा हूं कि जहां पे मुझे रेनफॉल ज्यादा देखने को मिलेगी ना, जिस टाइम पे, या फिर या बोल दो कि भारत के अंदर जब मानसून आता है तब हम लोग बोल देंगे कि खरीफ क्रॉप लगाने का टाइम आ चुका है। कहते हैं kharif crop require high temperature. अब कंसेप्ट तो वही है ना, अगर आपका तापमान हाई होगा तभी तो बारिश ज्यादा होगी ना, तभी तो लिखा कि high temperature above 25 degree Celsius and high humidity with annual rainfall above 100 centimetre. कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे। यहां लिखा about 1/4 of the total crop. अब मैं बात करूं कि अगर पूरे वर्ल्ड में मेरे पास 100% क्या है, राइस है, तो जिसमें से 25% तो 1/4 हो गया, 1/4 of the total crop area in India is under rice cultivation. तो पूरे भारत के अंदर 25% हिस्सा चावल उगाने में लग रहा है आपका। यहाँ पे ये सारे का सारा डाटा आप लोगों के लिए ना Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। मैं Mains के लिए नहीं बोलता, यहाँ पे Prelims के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट से लेकर।
अब पूरे भारत में <clears throat> याद रखें सबसे इंपॉर्टेंट कौन-कौन से स्टेट्स रहते हैं जो हेल्प करेंगे आपके राइस प्रोडक्शन में। अब इसके ऊपर मैं अगर डाटा थोड़ा सा और ऐड ऑन कर दूं ना तो आप ज़्यादा बेनिफिशियल मिल जाएगा। मैंने बोल दिया वेस्ट बंगाल, अरे वेस्ट बंगाल में मेरे पास गंगा है तभी तो मैं वेस्ट बंगाल को क्या लिख रहा हूँ, राइस कल्टीवेशन बहुत अच्छी रहती है। इवन यहाँ पे आपको रेड सॉइल भी देखने को मिलती है। उत्तर प्रदेश सेम सर मेरे पास गंगा है और मुझे रेड सॉइल देखने को मिलती है। पंजाब में मेरे पास सतलुज आती है तभी तो हम लोग खेती ज़्यादा कर पा रहे हैं, किसकी, चावल की, ठीक है ना। अब यहाँ पे लिखा high yielding states Punjab, Tamil Nadu, Haryana, Andhra Pradesh, Telangana, West Bengal और केरला। और ये सभी में से ये, ये आपका पॉइंट सेकंड लास्ट पॉइंट ज़्यादा क्रक्स लेकर आया कि जो वेस्ट बंगाल में, जो बंगाल के अंदर हमें चावल देखने को मिला वो तीन तरह का मिला। हालांकि हमने ये न्यूज़ को पहले भी करा हुआ है जो राइस के ऊपर आई है कि वेस्ट बंगाल के अंदर हमें थ्री टाइप्स ऑफ राइस देखने को मिलते हैं, वो है औस, अमन और एक बोरो। ये चीज स्टूडेंट्स आप लोग अंडरलाइन करके रखो, प्लीज रिक्वेस्ट है। आप लोग PDF निकाल लेते हो, डाउनलोड कर लेते हो तो उसको प्रिंट आउट करके रखा करो और मार्क करो, हाईलाइटर से मार्क कर दो, पेन से मार्क कर दो, पेंसिल से मार्क कर दो, क्योंकि ये चीजें क्रक्स रहेंगी आपके लिए। बिफोर एग्जाम आप एक बार इसको रीड करके जाइएगा। और यहाँ पे लिखा in India contribute 21.6% of rice production in the world and rank second after China. मतलब चाइना पूरे विश्व में सबसे पहले है for the production of rice और दूसरे स्थान पे हमारा भारत आ रहा है। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। ओके, हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है कि FASTag details for the new vehicle registrations. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा GS paper 2 and GS paper 3 के लिए। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? क्या मैं यहां पे अब शुरू कर सकता हूं थोड़ा सा डाटा आप लोगों के साथ, ठीक है ना? तो हम इसी तरीके से कॉन्टिन्यूटी में रहेंगे और अपना डाटा सारे का सारा कंप्लीट अप करते जाएंगे। क्लियर है? तो यहां पे लिखते हैं, अब, अब देखिए ये लिखते हैं कि द मिनिस्ट्री ऑफ, अब मंत्रालय आ गया रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे, तो कौन है यूनियन मिनिस्टर? नितिन गडकरी जी हैं। उन्होंने डिसाइड किया to ensure the capturing of FASTag details while registering और issuing the fitness certificate to the vehicles all over the country. अरे फा क्या बोला गया कि इंश्योर द कैप्चरिंग, कैप्चर करना है फास्टैग डिटेल्स को जब हम लोग फिटनेस सर्टिफिकेट कोई भी व्हीकल का बनवा रहे हैं पूरे भारत के अंदर। यहां पे लिखा besides facilitating smooth communication, sorry commutations या transit, use of electronic medium of FASTag payments would also help in checking COVID nineteen spread as cash payment is avoided. अरे कंसेप्ट है कि जो हमने देखा था कोविड नाइनटीन के अंदर बहुत एक डेडली वायरस है जो तो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये भी बोल दिया था कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या करें, कैशलेस करें, मतलब इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट को यूज करें। तो इस उसी के तहत यहाँ पे लिखा गया था कि एक इलेक्ट्रॉनिक मीडियम को भी यूज कर लो ताकि हम लोग मैक्सिमम फास्टैग यूज कर सकें। और ये प्रिवेंट क्या करेगा, चेक करवा देगा कि कोविड नाइनटीन फर्दर स्प्रेड ना हो पाए। क्लियर है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको? आगे बढ़ते हैं। यहां पे इवन लिखा the ministry of road transport and the highways ने डायरेक्ट किया किनको, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर को। अरे कंसेप्ट देखें, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर को डायरेक्शंस दी गई हैं ताकि वो इंश्योर कर सके details of electronic toll collection devices are captured on Vahan portal. Again important कि जो पूरे भारत में वाहन पोर्टल है वहां पे details of electronic toll collection को आप लोग कैप्चर करो। ये निर्देश दिए गए थे, मंत्रालय था ministry of road transport and highway, और किसको दिए गए, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर को। अब स्टूडेंट्स आप लोग मेरे साथ बने रहें, हम लोग इसके ऊपर एक और डाटा ऐड ऑन करते हैं कि what do you mean by national information centre, जो अभी हमने देखा यहाँ पे कि आपका नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर क्या चीज है। देखें आप लोग, बस यहां पे लिखा गया कि it provides, it provides network backbone. ये एक बैकबोन है जो नेटवर्क प्रोवाइड करते हैं and e governance and e governance support देंगे। ये सपोर्ट किसको देंगे, to the central government, Bharat सरकार को, बिल्कुल ठीक है ना, तभी तो लिखा गया कि बैकबोन है, सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दिया। अच्छा, भारत के राज्य सरकारों को, स्टेट गवर्नमेंट, और किसको देंगे, अरे यूनियन टेरिटरीज रह चुके हैं, यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशंस को। क्लियर है। अच्छा, इसके ऊपर अगर और आप बढ़े आगे, कहते इट इज अंडर द, एक सेकेंड, एजेस ऑफ द, कौन से मंत्रालय के अंदर आते हैं ये आपको पता है, under the ministry of electronic and information technology. तो कंसेप्ट देखें, ministry of road and transportation ने किसको निर्देश दिए थे, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर को, और वो नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर कौन से मंत्रालय के अंदर आता है, वो आता है माय डियर स्टूडेंट्स आपका ministry of electronics and the information technology के अंदर आता है। क्लियर। अब अगर मैं इसके ऊपर एक और डाटा ऐड ऑन कर दूं, कहते it was established in 1976 में आपका नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर बन गया था and is located in New Delhi. बस एक चीज आप लोग याद रखें कि न्यू दिल्ली के अंदर काफी ज्यादा आपके इंपॉर्टेंट ऑफिसेज आपको मिलेंगे। क्लियर है? आप प्लीज ये डाटा को एड ऑन किया करो, लिखा करो, स्क्रीनशॉट ले लिया करो चाहे। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे। अब बात करें वाहन पोर्टल की, तो हमने देख लिया था। अब नेक्स्ट आता है कि द फुल इंटीग्रेशन। अरे फुल इंटीग्रेशन मतलब धीरे धीरे करके हम लोगों ने बढ़ाना है ऑफ किसको, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स टोल कलेक्शंस को विद वाहन पोर्टल के लिए। अब what do you mean by national electronics toll collection, कोई बताएगा क्या कहते नेशनल इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन है ना, जो ये डेवलप किया गया है, डेवलप्ड बाय एनपीसीआई। अरे what do you mean by NPCI students, तो ये रहता है, ये क्या है, national payment company of India. याद रखें कब किया गया था आपके नेशनल इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन को इन 2016, और क्यों किया गया था, for electronic toll collection at toll plazas using FASTag. तो ये डाटा Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ये डाटा आपका Prelims पर्सपेक्टिव से आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। अब हमने डाटा कहां पे अपलोड करना है, वाहन पोर्टल पे। Has been achieved and portal is now getting, कौन सा portal, Vahan portal is now getting all the information. तो वाहन पोर्टल के ऊपर अब सारी की सारी इंफॉर्मेशन आ चुकी हैं फास्टैग की through vehicle identification number, vehicle registration number के द्वारा। क्लियर है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ पे? शैल वी मूव फर्दर? हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखा जाए तो ये लिखा हुआ है कि motorist must enter the FASTag lane at the toll plaza at 25 से 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे अगर आप निकलते हो तो भी आपको जो टोल देना है वो ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाएगा। ये क्या चीज़ है आर एफ आई डी? अरे ये रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिटेक्टर है। ये एक टैग लगा हुआ है फास्टैग के ऊपर जो रीड करेगा एंड ऑथेंटिकेट करेगा and green traffic light guide करेगा ड्राइवर को to pass through the lane. Clear? कहते हैं driver should not stop the vehicle. Taking too long to pass may lead boom barrier to fall. If tag is not read, अगर टैग रीड ना हुआ, the motorist must exit the lane to be checked by the toll plaza staff with the hand, hand held reader. जो उनके पास एक हैंड हेल्ड रीडर मतलब स्कैनर टाइप रहता है। कहते हैं if the tag is not valid, अगर टैग वैलिड नहीं है, the motorist must pay the double the toll before moving on. तो ये भारत सरकार के निर्देश थे आपके लिए। क्लियर है?
यहाँ पे वाहन पोर्टल के ऊपर भी लिखा हुआ है कि वाहन पोर्टल क्या चीज़ है, जो अभी हमने पढ़ा ना कि नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर है और नेशनल इलेक्ट्रॉनिक है, जो वाहन पोर्टल के ऊपर पूरे भारत के रजिस्ट्रेशन को अपलोड किया गया है। तो वो वाहन पोर्टल क्या चीज़ है, कहते हैं it acts an integrated solution. ये एक इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन है किसका, व्हीकल रजिस्ट्रेशन का, for the state transport department. Clear? अब ये हेल्प किसको करेगा, वेरियस प्रोसेसेस को। अरे कौन कौन से प्रोसेसेस हैं, like fitness, like taxes, permits and enforcement to get computerised. Clear? ये इंपॉर्टेंट है। अरे यही तो आपका वाहन पोर्टल है जो हमें ई गवर्नेंस के लिए हेल्प कर रहा है, हमें डिजिटल इंडिया को लेकर आ रहे हैं ना हम लोग, तो वाहन पोर्टल में आप लोग यूज कर सकते हो। अगर डिजिटल इंडिया के ऊपर कोई भी क्वेश्चन अराइज होता है तो you have to take example as Vahan portal का, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी उसके ऊपर। तो यहाँ पे लिखा जो द स्टेट ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है govern by both central motor vehicle regulations CMVR and the state specific motor vehicle regulations, जिसको MVR बोलते हैं। इवन लिखा गया consequently Vahan was conceptualized as product that would capture the functionalities mandated by the CMVR। अरे CMVR स्टूडेंट्स क्या चीज है, तो वो है central motor vehicle regulations as well as state motor vehicle regulations. Again data important है। क्लियर? हालांकि हमने इसको पढ़ लिया है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन है जो NPCI बनाता है कि national payment corporation of India बना रहा है 2016 के अंदर for electronic toll collection at toll plazas using your FASTag. हम लोग अपने नेक्स्ट स्लाइड के अंदर ना आज ही देखेंगे कि फास्टैग के ऊपर जो अभी हमने देखा ना ये वाला RFID, वो क्या चीज रहती है। तो ये रहा आपका, यू कैन बाय इट कहां कहां से, कहते the price tag hundred rupees bank insist on the initial balance of 450। ये फास्टैग के ऊपर डिटेल थी। Why slow down FASTag movement, कहते हैं 90% of toll plazas have only hybrid lanes. Concept है कि जो हमने देखा था एक, एकदम से ट्रैफिक हो गया था, तो कि पूरे भारत के अंदर 90% टोल प्लाजास के ऊपर हाइब्रिड लेन लगा दी गई थी, where both FASTags and cashes are accepted. 39 toll plazas on state highway accepted. Clear है? इवन यहाँ पे लिखा हुआ है, ये कंसेप्ट देखें आप लोग, FASTag accounts for 18% of toll payment and 29% of toll revenue. कोई डाउट तो नहीं है आपको यहाँ पे? क्लियर है? हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ये रहा आपका फास्टैग, ये फास्टैग ट्रेडमार्क आता है, एक क्यूआर कोड है और यहाँ पे टैग क्लास लिख दिया, और ये रहा आपका एंटीना जिसको RFID बोल दिया गया था। अरे इसी एंटीना के अंदर तो डाटा क्या रहता है, सेव रहता है वो व्हीकल का। क्लियर?
आगे बढ़ते हैं। फास्टैग के ऊपर देखिए, ये 2017 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। कहते हैं it is an electronic toll collection system, ये हमने देख लिया है और हमने यूज भी किया है विद रिलोडेबल टैग फीचर्स। अब वो अलाउ करेगा ऑटोमेटिक डिडक्शन, जो वो ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर देगा टोल को without having to stop for carrying out cash transactions. अब इसको ऑपरेट किया गया National Highway Authority of India के द्वारा। अब National Highway Authority of India बना था National Highway Authority of India Act के अंदर 1988 में, ये चीज याद रखें। और इसका मेन पर्पस क्या है National Highway Authority of India का? टू डेवलप नेशनल हाईवेज। ये चीज पे आप लोग थोड़ा सा फोकस करें and develop the projects. Clear है? अब यहां पे जस्ट अ सेकेंड, ये चीज तो क्लियर हो गई है कि हमने पहला पॉइंट देख लिया, National Highway Authority of India ने ऑपरेट किया और ये क्या चीज है, अलाउ करेगा automatic deduction of toll, electronic toll collection है जो 2017 में बना है। क्लियर? अब यहां पे लिखा, ये इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको अभी डिस्कस किया था ना कि हम लोग देखेंगे आरएफआईडी, अरे रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन है यो, वो कहां पे, ये रहा ना आपका रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर ऑनर की डिटेल्स, व्हीकल की डिटेल्स रजिस्टर्ड की जाती हैं and is fixed on the wind screen of the vehicle once active. कहते हैं RFID is use of radio wave to read and capture the information stored on a tag attached to an object. Clear? A tag can be read from up to several feet. अब ये टैग, फास्ट टैग आपका दूर से भी रीड किया जा सकता है away and does not need to be within the direct line of sight. मतलब लाइन ऑफ साइट का मतलब पता है क्या होता है? ऐसा नहीं हो सकता कि आपको बिल्कुल 90 डिग्री का एंगल चाहिए, बिल्कुल सीधा देखना, नहीं, ऐसा कंसेप्ट नहीं होता। ये बोलते हैं लॉस, लाइन ऑफ साइट मतलब बिल्कुल स्ट्रेट नहीं होना चाहिए, ऐसी कंडीशंस नहीं है फास्ट टैग के अंदर of reader to be tracked. Clear है डाटा यहां तक? हमें आगे बढ़ना चाहिए। अब नेशनल, आप आगे न्यूज देखते हैं। देखिए कोई भी डाउट है तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। नेक्स्ट हमारी न्यूज रहती है कि India dropped from the Chabahar railway project. ये इंपॉर्टेंट रहेगा my dear students for the GS paper 2 के लिए। क्या मैं शुरू कर सकता हूं या ये न्यूज आपसे? ओके फाइन, सही है, बस आप लोग बने रहें। हम लोग ना बड़े आराम से हर एक न्यूज को धीरे धीरे करके और डिटेल में एक्सप्लेनेशन मैंने से करते जाएंगे। लिखते हैं और सुनते हैं। यहाँ पे लिखा कि ईरान हैज डिसाइडेड, अब ईरान ने डिसाइड किया to proceed with the Chabahar rail line. वो चबार रेल लाइन जो भारत ने बनवाना शुरू किया था ईरान के साथ, कंस्ट्रक्शन ऑन इट्स ओन, अब वो खुद बना रहा है। सिटिंग डिले, अब क्यों? क्योंकि डिले हो चुका है from the Indian side in beginning and funding project. अब कंसेप्ट है बिगनिंग मतलब एक तो स्टार्ट करने में और ऊपर से फंडिंग करने में भारत ने डिले कर दिया। क्यों डिले कर दिया? अगर इसके पीछे मैं क्रक्स बोल दूं ना, सो तो डिले सिर्फ एक ही कारण हुआ था, यूनाइटेड स्टेट्स ने कुछ सैंक्शंस को लगा दिया था, इंपोज कर दिया था, उसी के तहत हमने थोड़ा सा इसके अंदर डिले किया था। क्लियर है स्टूडेंट्स? यहां पे बढ़ सकते हैं हम लोग आगे। यहां पे लिखा कि ईरान हैज इनॉग्रेटेड, अब ईरान ने इनॉग्रेट किया द ट्रैक लेइंग प्रोसेस। कितने किलोमीटर्स का? 628 किलोमीटर का। कहां से कहां तक? वो है चब्बार से Zahedan railway line which will be extended to the Zaranj across the border in the Afghanistan. Most important point, ये वाला, ये वाला आपका Prelims पर्सपेक्टिव से मैं बहुत इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं, याद रखें। इंडिया ने क्यों शुरू किया था ये सब कुछ, भारत ने क्यों शुरू कर दिया? एक तो इंडिया ईरान से अपने रिलेशंस को और बढ़िया बनाना चाहता था, और यहां पे एक चीज लिखी है कि एक विच विल एक्सटेंड, अब ये रेलवे लाइन एक्सटेंड की गई है जरांज तक, और वो जरांज है जो अफगानिस्तान के बॉर्डर तक लगता है, तो इंडिया को एक रूट मिल जाता, इंडिया को एक रूट मिल रहा था। क्लियर है? कहते जो ये सारे का सारा प्रोजेक्ट है would be completed by the March 2022 and Iranian railway will use approximately United States dollar 400 million, मतलब 400 मिलियन यूएसडी डॉलर्स का खर्चा आना है from the Iranian National Development Fund. क्योंकि अब भारत की तरफ से डिले हो चुका है तो ईरानियन डेवलपमेंट फंड से पैसा निकाला जा रहा है 400 मिलियन डॉलर्स का, ताकि ये मार्च 2022 तक खत्म हो जाए। और कौन देखरेख कर रहा है और कौन प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा रहा है, वो है ईरानियन रेलवेज। क्लियर? अब इंडिया ने क्या रोल प्ले किया, इंडिया इसको लेकर अब आगे क्या फ्यूचर क्या प्लान कर रहा है, वो अब हम लोग यहां पे देखते हैं। यहां पे बोली गई है कई चीजें, कहते हैं इन मई 2016 इंडिया, ईरान एंड अफगानिस्तान। अब कंसेप्ट देखें, मैं यहां पे बोलता हूं कि इंडिया जो भारत आपका अफगानिस्तान का नेबर कंट्री है, वो कहां पे लगता है? वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में लगता है आपका अफगानिस्तान, जो आजकल आपको लद्दाख में देखने को मिल रहा है। क्लियर? कहते हैं India, Iran, Afghanistan sign the trilateral agreement. तो इन तीनों देशों ने मिलकर एक ट्राई एग्रीमेंट साइन किया, भारत ने, ईरान ने और अफगानिस्तान ने, जो entailed the establishment of transit and transport corridor, most important for the mains perspective. याद रखें ये इंटरनेशनल रिलेशंस में इस तरीके के क्वेश्चंस पूछेंगे ही पूछेंगे।
अरे जो ट्राइलेटरल एग्रीमेंट था वो बेसिकली किसके आधार पे था, कौन सा बेस था, वो था आपका transit and transport corridor among the three, three countries. कौन कौन से? इंडिया, ईरान और अफगानिस्तान, बिल्कुल ठीक है। Using Chabahar port in the Iran as one of the regional hubs for sea transportation. Clear? अब चबाहार पोर्ट क्या चीज है, यहां पे लिखा गया कि जो चबाहार पोर्ट है वो लोकेट करता है गल्फ ऑफ ओमान में। तो ये रहा आपका चबाहार पोर्ट, ये रहा आपका चबाहार पोर्ट। अब ये कहते and is only 72 kilometre away from the Gwadar port in Pakistan. अब ये आपका पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट है, ये वाला जो मैंने यहाँ पे रेड लगाया है। तो इन दोनों के बीच में कितने किलोमीटर का फर्क है, सिर्फ 72 किलोमीटर का फर्क रहता है, एक डिस्टेंस रहता है ग्वादर पोर्ट जो पाकिस्तान के है, which has been developed by China. अब चाइना ने ग्वादर पोर्ट को बना दिया है तो भारत चबाहार पोर्ट को बना रहा था, ठीक है। इन दोनों के बीच में गैप कितना, 72 किलोमीटर का, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अब my dear students, what do you mean by Gulf of Oman, तो प्लीज इसके ऊपर भी थोड़ा सा पढ़ लें आप लोग। What do you mean by Gulf of Oman, तो उसके ऊपर थोड़ा सा आप लोग डिटेल स्टडी कीजिए। तो यहां पे अगर लिखा जाए, कहते द गल्फ ऑफ ओमान है क्या चीज, ये है नॉर्थ वेस्ट आर्म, किसकी, arm of the Arabian Sea की, कि नॉर्थ वेस्ट आर्म है अरेबियन सी की, जो भारत के वेस्ट में आपको अरेबियन सी देखने को मिलता है। और इवन यहां पे लिखा it lies between, it lies between the eastern portion of the Arabian Peninsula. मतलब वो क्या चीज है यहां पे अब इंपॉर्टेंट है ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट से मैंने क्या लिख दिया, अरेबियन पेनिनसुला को ओमान। ये चीज वैसे है बेसिक, बट आप लोग नोट डाउन करके रखें। ओमान एंड ईरान के बीच में आपको स्टूडेंट्स गल्फ ऑफ ओमान देखने को मिला। अगर इसके बारे में डिटेल देखी, देखी जाए गल्फ ऑफ ओमान की और, तो ये कहते it is 560 kilometres long and connects with the, और कितना है, connect with the Persian Gulf through, तो 560 किलोमीटर अगर लंबा है और ये कनेक्ट करता है पर्शियन गल्फ को through the Strait of Hormuz. Again important, कौन से स्ट्रेट से, with the help of Strait of Hormuz आपका Gulf of Oman Persian Gulf से टच करता है। क्लियर है? अगर और एक पॉइंट देखा जाए तो यहां पे लिखा इट ऑफर्स, तो आपका गल्फ ऑफ ओमान ऑफर करेगा entrance only through Arabian Sea and Indian Ocean. तो इन्हीं के थ्रू आप लोग गल्फ ऑफ ओमान तक रीच कर सकते हो। कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहां तक? शैल वी मूव फर्दर? हम लोग आगे बढ़े? ओके, हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो यहां तक तो हमने देख लिया गल्फ ऑफ ओमान को, और ये चीज याद रखना कि गल्फ ऑफ ओमान और ग्वादर पोर्ट के बीच में 72 किलोमीटर का फासला है, और ग्वादर पोर्ट जो पाकिस्तान में डेवलप किया गया है चाइना की तरफ से। यहां पे लिखा the port serves as the only oceanic port of Iran and consist of two separate ports named. एक बोला गया था Shahid Beheshti and Shahid Kalantari. Clear? Again important, इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है। बढ़ते हैं आगे। अब यहां पे आप लोग ये चीज देखें, मैं एक मिनट डाटा यहां पे थोड़ा सा क्लियर करता हूं कि इंडिया को इतना इंपॉर्टेंस क्यों है चाबहार पोर्ट, क्योंकि अगर भारत यहां से बनाता है तो यहां पे लिखा गया है कि जो चाबहार पोर्ट की रेलवे लाइन है वो ज़ाहिदान से लेकर कहां तक चल रही है, ज़रांज तक चल रही है। My dear student, ज़रांज तक। और ज़रांज आपका कहां पे है? द बॉर्डर ऑफ अफगानिस्तान के ऊपर आपका ज़रांज मिल जाएगा। इवन ज़रांज से लेकर देलाराम तक भी हम लोग ट्रेवल कर सकते हैं। तो आगे कंसेप्ट भारत के लिए एक ट्रेवल रूट खुल रहा था, वो चीज, इसीलिए तो भारत इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस यहां पे दिखा रहा है। क्लियर है? अब इंडिया का क्या रोल प्ले होता है यहां पे हम लोग पढ़ते हैं अभी। तो यहां पे लिखा गया कि जो construction of a rail line from Chabahar port to the Zahedan, वो यहां पे रहा आपका, जो यहां से लेकर गल्फ ऑफ ओमान से ज़ाहिदान तक जो बनाया जा रहा है along the border with Afghanistan has an alternate trade route to Afghanistan and Central Asia was also part of it. ये इंपॉर्टेंट है Prelims पर्सपेक्टिव से इंडिया के लिए। ये डाटा, ये पहली लाइन आपकी इंडिया के पर्सपेक्टिव में है, ये वाली। क्लियर है कि भारत इतना रोल क्यों प्ले कर रहा है। और ये आपके सामने ये देखें चाबहार पोर्ट से ज़ाहिदान तक, और यहां पे ज़रांज आ रहा था, फिर देलाराम आ रहा था। क्लियर? ये लिखा गया the state owned Indian Railway Construction Limited, IRCON जिसको बोला जाता है, हैड साइंड। अब आरकॉन ने साइन किया था memorandum of understanding, MOU sign किया था किसके साथ? ईरानियन रेल मिनिस्ट्री के साथ, एंड प्रॉमिस किया था to provide all services, super structure work and financing around कितना? 1.6 बिलियन यूएसडी डॉलर्स। क्लियर है? तो ये था बैकग्राउंड, ये थी हिस्ट्री एमओयू किसके लिए? चाबहार पोर्ट के लिए। यहां पे लिखा the Chabahar port is being considered a gateway. तो एक ये गेटवे था किसके लिए? भारत के लिए। टू द गोल्डन अपॉर्चुनिटी। मैं भारत के लिए बात कर रहा हूं ताकि हम लोग ट्रेड कर सकें by three countries with other Central Asian countries. अब कंसेप्ट है तीन देशों के द्वारा अदर सेंट्रल एशिया के लिए इंडिया, और कौन है? अफगानिस्तान, और कौन है? ईरान। तो ये तीन देश मिलकर सेंट्रल एशिया के साथ ट्रेड बढ़ा सकते हैं, सेंट्रल एशिया की कंट्रीज के साथ ट्रेड बढ़ा सकते हैं in the wake of Pakistan denying transit access to India. ये क्यों आया? क्योंकि पाकिस्तान ने डिनाई कर दिया था ट्रांजिट असेस टू इंडिया, मतलब भारत को यहां से गुजरने के लिए। ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ये आपका रोल इंपॉर्टेंट प्ले कर रहा है, ये डाटा रोल इंपॉर्टेंट प्ले करेगा और आपको पता लगा कि चाबहार पोर्ट भारत ने एमओयू साइन क्यों किया, क्योंकि हमने सेंट्रल एशिया के कंट्रीज के लिए अगर ट्रेड करना है, उसके साथ ट्रेड करना है, तो हमें ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और हमने ये यहाँ पे लेकर ही क्यों है, क्योंकि पाकिस्तान ने डिनाई कर दिया था ट्रांजिट के लिए भारत को। यहां तक कोई डाउट तो नहीं है आपको स्टूडेंट्स? अगर कोई डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें, क्योंकि ये चीजें यहाँ पे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हैं और ये आपका अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है फॉर द यूपीएससी। याद रखें, आपको सिर्फ हर एक चीज को मेमोराइज नहीं करना है, उसकी अंडरस्टैंडिंग भी होनी चाहिए आपको कि भारत के लिए क्या रोल प्ले कर रहा है। चलो ठीक है, अगर हमने इतना पढ़ लिया कि इंडिया के लिए रोल प्ले हो रहा है तो वो फ्यूचर में क्या होगा, प्रेजेंट में क्या और पास्ट में क्या है, ये तीनों चीजें हमने पढ़नी ही पढ़नी है हर हाल में। क्लियर है? और मैं आपको यही काम बस यहां पे करवा रहा हूं, ठीक है ना। बस आप बने रहें, कॉन्टिन्यूटी में रहें आप लोग मेरे साथ, ठीक है ना। यहां पे लिखा despite several site visited by the Ircon. अब आयरकॉन जो वही है ना जिसने एमओयू साइन किया था किसके साथ, ईरानियन मिनिस्ट्री के साथ। यहां पे मेंशन है, यहां पे लिखा है ना इंडियन रेलवे कंस्ट्रक्शन लिमिटेड, जिसने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया ईरानियन रेलवे मिनिस्ट्री के साथ, engineers and preparation by the Iranian railway. तो India never began the work, तो भारत ने कभी भी काम नहीं शुरू किया। क्यों? अब यहां पे इंपॉर्टेंट आ गया। अरे तो मैंने बो, बोल तो दिया था ना एक बेसिक लेमैन लैंग्वेज के अंदर, भारत को डर था, worrying that it could attract sanctions by the USA. तो ये डर था भारत को जो यूएसए ने ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे कि अगर चाबहार पोर्ट पे भारत ने काम करना शुरू कर दिया तो इट माइट आल्सो पॉसिबल कि यूएसए सैंक्शंस इंडिया के ऊपर भी ना लगा दे। ठीक है, नेक्स्ट आया the USA had provided a sanctions waiver for the Chabahar port. अब कंसेप्ट है, इवन यूएसए ने प्रोवाइड किया सैंक्शन वेवर्स को चाबहार पोर्ट को लेकर and the rail line, but it was difficult to find equipment suppliers and the partners due to the worries of the being targeted by the USA. Students ये है, यहां पे कोई पॉइंट आपको क्लियर नहीं है तो प्लीज बताइएगा। नेक्स्ट आता है, अब एक और कारण है, अनदर रीजन क्या है, इट कुड बी कहते comprehensive plans for the cooperation between Iran and the China. बहुत इंपॉर्टेंट है जो कॉम्प्रिहेंसिव प्लान थे ईरान और चाइना को लेकर, which is 25 years and the USD 4 billion strategic partnership deal, ये भी आ रहा है यहाँ पे, क्लियर है।
अब होता क्या है, ईरान और China both nations are close to finalising the deal which will include Chinese involvement. तो इसके अंदर चाइनीज की इन्वॉल्वमेंट भी थी, कहां पे? चबाहार ड्यूटी फ्री जोन पे। क्यों? And oil refinery near by. अब कंसेप्ट आ गया, चाइना ने क्यों अपना यहां पे इन्वॉल्वमेंट दिखाया? अरे refinery near by and possibly a large role in the Chabahar port. अब कंसेप्ट यहां पे एक चीज देखें, हालांकि चाइना ने ग्वादर पोर्ट को भी बनाया, अब वो चबाहार पोर्ट पे भी अपना इन्वॉल्वमेंट दिखा रहा था। कहते Iran propose a tie up between Chinese run Pakistan port at Gwadar and Chabahar in the 2019 and offered interest to China in the Bandar Jask port, जो 355 किलोमीटर्स है चबाहार से, as well as in the Chabahar duty free zone. अब what do you mean by Bandar Jask port? तो कंसेप्ट देख लीजिए, ये रहा आपका बंदरे जस्क, ये कहां पे दिख रहा है आपको? Between the Gulf of Oman and Persian Gulf. और ये आपका बंदरे जस्क आपका कहां पे मिलेगा? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के बीच में मिलेगा। और माय डियर स्टूडेंट्स, आपको स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज भी अब आपको दिख गया है, याद रखें ये इंपॉर्टेंट रहती हैं ये चीजें आपके लिए। क्लियर है? यहां पे लिखा द कॉपरेशन, अब यहां पे cooperation will extend from investment से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर तक, मैन्युफैक्चरिंग एंड अपग्रेडिंग एनर्जी तक, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज तक, to refurbishing the ports, refineries and other installations, and will commit Iranian oil and the gas supplies to China during that period. अब आपको पता लगा ये चीज क्या है और क्यों ये रोल प्ले किया जा रहा है चाइना की तरफ से, क्योंकि चाइना अपना इंटरेस्ट देख रहा है यहाँ पे। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? तो मैं आज का सेशन यहीं तक रोकता हूं, और किसी को कोई भी डाउट होगा तो रिक्वेस्ट करता हूं कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें, और मैं आशा करूंगा कि ये भी सेशन आपको काफी अच्छा लगा होगा, और प्लीज इसको रेट कीजिए और रिव्यू कीजिए। Thank you students.